बिग बॉस ओटिटी काफी खबरों में बना हुआ है बिग बॉस को लेकर नई नई खबरें लगातार आ रही है तो वहीं तर्श कब भी व्यार बार चौक रहे हैं शो में अभी सिर्फ दो ही हफ्ते हुए है लेकिन अभी से ही तीन लोग बाहर हो चुके है अब बिग बॉस के घर में सिर्फ तेरा लोग बचे है जिनके बीच काटे की टकर हो रही है शो से नीरज कोयत, पायल मलिक और बीते दिनों पॉलमी दास भी शो से बाहर आ गई है तीनों को ही काफी स्ट्रॉंग कंटेस्टेंट के दौर पर देखा जा रहा था शो में इस वक्त सबसे ज़्यादा पायल मलिक की फैमिली चर्चा में बनी हुई है पायल घर से जाने के बाद लगातार वीडियोस पोस्ट कर घरवालों की पोल खोलती नजर आ रही है उनका सबसे ज़्यादा गुस्सा शिवानी कुमारी पर निकल रहा है इसी वीच पायल ने शिवानी को लेकर कुछ ऐसा कह दिया इसे सुनने के बाद आप भी यकीन नहीं कर पाएंगे दरसल कुछ दिन पहले ही शिवानी ने मलिक फैमिली और उनकी खातिरदारी को लेकर काफी कुछ बोल दिया था इसको लेकर पायल, कृतिका और अर्मान मलिक तीनों ही निशाना बन गए थे उसके बाद से ही लगातार इस बात को लेकर शिवानी से कुछ खटास नजर आ रही थी इसके बाद ही पायल घर से बहार आ गई और अब घरवालों को अपना निशाना बना रही है पायल मलिक का एक ऐसा वीडियो वाइरल हो रहा है जिसमें पायल शिवानी कुमारी की देहाती भाषा को लेकर बात करती नजर आ रही है पायल कहती है अगर आप 24 घंटे जियो पर बिक बॉस लाइफ देख रहे हैं तो आपने देखा होगा कि जब कटपुतली वाला टास्क हो रहा था तब वो कितनी अच्छी तरीके से हिंदी बोल रही थी इससे बिल्कुल साफ है कि वो शो में देहाती भाषा में इसलिए बात करती है ताकि उसे यूपी और गाओं आलो का सपोर्ट मिले और वोट मिले देखिए ये कितनी चालाग लड़की है पायल का ये वीडियो सोशल मीडिया पर खोव वाइरल हो रहा है इस वीडियो पर फैन्स भी भर भर कर कमेंट्स कर रहे हैं बिग बॉस उठिटी तीन में बॉकसर नीरिज कोयत पायल मलिक और पॉलमी दास के बाहर होने के बाद अब चो में सना मकबुल, सही केतन, अर्मान मलिक, कृतिका मलिक, शिवानी कुमारी, सना सुल्तान, दीपक चौरसिया, चंद्रिका दीक्षित, विशाल पांडे, लफक इंडिया